परम प्रममाय स्री स्री ठाकूरन कूल चंद्रेर स्रेहस्त लिखित ग्रम्थ सत्यानु शरन पाट करछे अंधो हवा दुलभाग्गो बटे इन्तु जोष्टी चुत हवा आरो दुलभाग्गो करन जोष्टी अनेक्टा चक्खूर काज करे स्कूले गेले इताके चात्र मलना आर मंत्रो निले इताके शिष्षो बलना ह्रिदायटी शिख्खबा गुरुरादेश पालोनेर जोन्न सर्वदा अन्मोक्त राख्ते हए अंतरे स्थीर विश्षास चाई तिने जाई बलदेबेन ताई कर्ते हवे बिना अपत्तिते बिना अजरे बरम परमा आनन्दे जे छात्र बाशिष्ष प्राणपने आनन्देर शोहिद गुरुरादेश पालोन करे छे शे कखने बिफाल हाईनी शिष्षेर कर्तब्ब प्राणपने गुरुरादेश कार्जे पर्णत करा गुरु के लखो कोड़े चौला है। और मंत्र लेने से ही किसी को शिशन कहते। रिदा को शिक्षक या गुरु के आदेश पालन के लिए सर्वदा उन्मुक्त रखना चाहिए। अंतर में स्थीर विश्वास चाहिए। वे जो भी वोले देंगे वो ही करना होगा। बिना अपत्ति के, बिना हिच की चाहट के वल की परमानंद से। जिस शात्र या शिश्य ने प्रानपन से आनंद सेद गुरु का आदेश पालन किया है। वो कभी भी बिफल नहीं हुआ। शिश्य का करतब है प्रानपन से गुरु के आदेश को कारज में पन्नत करना, गुरु की लक्ष करके चलना। जभी देखोगे गुरु के आदेश से शिश्य का आनंद हुआ है, मुख प्रफुली तो हो उठा है, तभी समझोगे की उसके हृदा में शक्तिया। To be blind is unfortunate indeed, but to be without a staff is even worse, for the staff does much of the eyes work, going to school only doesn't make a student, and taking initiation only doesn't make a disciple, the heart should always be kept open to carry out the orders of the master or teacher, have firm faith within, whatever he says must be done and that without objection or excuse, rather with the greatest pleasure. The student or disciple who gives his all in carrying out the orders of the master with pleasure is never disappointed. The disciple's duty is to materialize the comments of his master and to move on, taking him as the ideal. Whenever you find that on getting any comment from his master, the disciple is pleased and his face blooms, you will know that strength has come in his heart. Joy Guru